हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक्सपांडेड फॉर्म देखने वाले हैं decimal numbers का। यहाँ पे नंबर दिया हुआ है 29.17। ये जो नंबर है decimal नंबर है, क्योंकि यहाँ पे सेंटर में decimal पॉइंट लगा हुआ है, इसलिए ये decimal नंबर हो गया। यहाँ पे टू जो नंबर है टेंस प्लेस पे है, नाइन वंस प्लेस पे है, वन हमारा टेंथ प्लेस पे है, सेवन हंड्रेड प्लेस पे है। यदि हम इसकी प्लेस वैल्यू राइट डाउन करते तो कैसे राइट डाउन करते, देखो ध्यान से देखना है प्लेस वैल्यू कैसे राइट डाउन करते। टू हमारा टेंस प्लेस पे था इसलिए ट्वेंटी हो गया, प्लस नाइन वंस प्लेस पे था इसलिए प्लस नाइन राइट डाउन किया, प्लस वन हमारा टेंथ प्लेस पे था इसलिए one upon ten, plus seven hundred place पे था इसलिए सेवन अपॉन हंड्रेड। यदि हमें पूछा जाता कि ट्वेंटी नाइन पॉइंट सेवनटीन इसका हमें एक्सपांडेड फॉर्म राइट डाउन करना है तो हम कैसे राइट डाउन करते हैं एक्सपांडेड फॉर्म? Twenty plus nine plus one upon ten को ही हम राइट डाउन करते हैं, zero point one plus seven upon hundred को राइट डाउन करेंगे हम zero point zero seven. Next example देखते हैं थर्टी सिक्स पॉइंट ट्वेंटी नाइन। अभी इसका एक्सपांडेड फॉर्म हमें राइट डाउन करना है। सिक्स हमारा वंस प्लेस पे है, थ्री हमारा टेंस प्लेस पे है, इसलिए थ्री को राइट डाउन करेंगे हम थर्टी प्लस सिक्स वंस प्लेस पे था इसलिए plus six plus decimal point के बाद टू नंबर है यानी टू नंबर टेंथ प्लेस पे है, यानी उसको राइट डाउन करेंगे zero point two plus decimal point के बाद एक नंबर छोड़ के नाइन है इसलिए वो हंड्रेड प्लेस पे है यानी उसको राइट डाउन करेंगे zero point zero nine. Next example देखो thirty four point thirty nine. अभी इसका एक्सपांडेड फॉर्म राइट डाउन करेंगे हम। फोर वंस प्लेस पे है, थ्री टेंस प्लेस पे है, इसलिए थ्री टेन प्लेस पे होने के कारण उसको लिखेंगे thirty plus four ones place पे है इसलिए प्लस फोर प्लस यहाँ पे भी थ्री आया है लेकिन decimal पॉइंट के बाद थ्री है इसलिए उसकी जो प्लेस वैल्यू है या उसकी जो पोजीशन है वो टेंथ प्लेस पे है यानी उसको राइट डाउन करेंगे zero point three plus decimal point के बाद एक नंबर छोड़ के नाइन है इसलिए उसको राइट डाउन करेंगे zero point zero nine. Next example देखो three hundred and forty two point seventy eight. Two ones place, four tenth place, three hundred place, इसलिए थ्री को राइट डाउन करेंगे थ्री हंड्रेड प्लस फोर को forty plus two plus decimal point के बाद सेवन है इसलिए zero point seven plus decimal point के बाद एक नंबर छोड़ के एट है इसलिए उसको राइट डाउन करेंगे zero point zero eight. Next example देखो Three hundred and twenty six point twenty nine. उसको ही कैसे राइट डाउन करेंगे हम? थ्री हमारा हंड्रेड प्लेस पे था, इसलिए थ्री हंड्रेड प्लस टू हमारा टेंस प्लेस पे था, इसलिए twenty plus six ones place पे है, इसलिए plus six plus decimal point के बाद टू नंबर है, इसलिए उसको राइट डाउन करेंगे zero point two plus decimal point के बाद एक नंबर छोड़ के नाइन है, इसलिए उसको राइट डाउन करेंगे zero point zero nine. Next example देखो, thirty two point one hundred and forty three. Three हमारा टेंस प्लेस पे था, इसलिए हमने राइट डाउन किया thirty plus two ones place पे है, इसलिए प्लस टू। decimal पॉइंट के बाद वन नंबर आया है, इसलिए उसको राइट डाउन करेंगे zero point one plus decimal point के बाद एक नंबर छोड़ के फोर है, उस इसलिए उसको राइट डाउन करेंगे zero point zero four plus decimal point के बाद दो नंबर छोड़ के थ्री है, इसलिए उसको राइट डाउन करेंगे zero point zero zero three. Next example देखो बच्चों, twenty one point two hundred and forty eight equal to two हमारा वंस टू हमारा टेंथ प्लेस पे है, इसलिए उसको राइट डाउन करेंगे twenty plus one tens ones place पे है, इसलिए वन प्लस decimal पॉइंट के बाद टू है, इसलिए zero point two plus decimal point के बाद एक नंबर छोड़ के फोर है, इसलिए उसको zero point zero four plus decimal point के बाद दो नंबर छोड़ के एट है, इसलिए zero point zero zero eight. आज हमने decimalnumbers का एक्सपांडेड फॉर्म कैसे राइट डाउन करते हैं ये देखा। यदि आपको ये video अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना है। Thanks for watching this video.